हेलो फ्रेंड्स, आप सभी को हमारी तरफ से बहुत बहुत स्वागत है। फ्रेंड्स, आज हम एम्स जोधपुर के बारे में पूरी जानकारी हासिल करेंगे, तो चलिए वीडियो को शुरू करते हैं। फ्रेंड्स, आज की वीडियो में हमने हर कैटेगरी के बारे में जो कट ऑफ और marks है वो बताने की कोशिश की है। बस वीडियो को पूरा देखने को अनुरोध है। अखिल भारतीय आयुर्विज्ञान संस्थान Jodhpur AIIMS Jodhpur IAST Bharat में स्थित एक चिकित्सा संस्थान और चिकित्सा अनुसंधान सार्वजनिक विश्वविद्यालय है। यह राष्ट्रीय महत्व का संस्थान है। पांच अन्य अखिल भारतीय आयुर्विज्ञान संस्थानों एम्स की तरह यह 2012 में स्थापित किया गया था और स्वास्थ्य और परिवार कल्याण मंत्रालय के तहत स्वायत्त रूप से संचालित होता है। संस्थान को चिकित्सा शिक्षा, अनुसंधान और रोगी देखभाल में उत्कृष्टता बनाने और नवाचारों के माध्यम से सस्ती और गुणवत्तापूर्ण स्वास्थ्य सेवा के लिए मॉडल स्थापित करने के लिए अनिवार्य है। एम्स जोधपुर भी एम्स अधिनियम 1956 के तहत शासित है। एम्स जोधपुर राजस्थान औद्योगिक क्षेत्र बसनी जोधपुर शहर के बाहरी इलाके में स्थित है। 2013 से एम्स ने 100 एमबीबीएस और 60 बीएससी नर्सिंग ऑनर्स छात्रों को प्रवेश देना शुरू किया। एम्स जोधपुर में बाहरी रोगी ओपीडी सेवाएं 27 जुलाई 2013 से शुरू हुई। एम्स ने 2016 से एनाटॉमी, बायोकेमिस्ट्री, फिजियोलॉजी और कम्युनिटी मेडिसिन और फैमिली मेडिसिन विभागों में एमडी पाठ्यक्रम शुरू किया है। एम्स जोधपुर ने 20 विभागों में पोस्ट ग्रेजुएट पाठ्यक्रम शुरू किया है। 2017 में छप्पन सीटों के साथ पोस्ट ग्रेजुएट पाठ्यक्रमों में प्रवेश एक सामान्य प्रवेश परीक्षा के माध्यम से किया जाता है, जिसे राष्ट्रीय महत्व के संस्थान सामान्य प्रवेश परीक्षा आईएनआईसीटी के साथ साथ पीजीआई चंडीगढ़, जीपमर पुडुचेरी, निमहंस बैंगलोर और एससीटीआईएमएस त्रिवेंद्रम के साथ जाना जाता है। एम्स जोधपुर हर साल एक सौ चौरानवे पीजी छात्रों को प्रवेश देता है। संस्थान एम्स दिल्ली द्वारा आयोजित आईएनआईएसएस परीक्षाओं के माध्यम से छात्रों को सुपर स्पेशलिटी डीएम एमसीएच कार्यक्रम में भी प्रवेश देता है। एम्स जोधपुर चिकित्सा शिक्षा और रोगी देखभाल में नवाचारों का उपयोग करता है। AIIMS Jodhpur model of medical education शनिवार को अपने विशेष सत्रों में योग्यता आधारित चिकित्सा शिक्षा प्रदान करने के लिए अनकन्वेंशनल टीचिंग अनुभव यूएनसीएलई का उपयोग करता है। भारत के राष्ट्रपति श्री रामनाथ कोविंद ने 7 दिसंबर 2019 को संस्थान के दूसरे दीक्षांत समारोह के दौरान छात्रों को संबोधित किया और उन्हें संबोधित किया। ऑल मेडिकल इनोवेशन पाठ्यक्रम के लिए आईआईटी Jodhpur के साथ सहयोग करने में aiims Jodhpur के प्रयासों की सराहना की। aiims Jodhpur अस्पताल में भौतिक चिकित्सा और पुनर्वास पीएमआर विभाग को छोड़कर सभी व्यापक और सुपर स्पेशलिटी वाले out patient department OPD block housing है, जो विकलांग सभी रोगियों के लिए सुलभ भूतल पर अलग से स्थित है। ओपीडी विकलांगों के अनुकूल है, जिसमें छह लिफ्ट लिफ्ट और रैंप है। आपातकालीन और ट्रोमा ब्लॉक गेट तीन के माध्यम से एंबुलेंस बे के साथ पहुंचा जा सकता है। ब्लॉक में भूतल प्रथम और द्वितीय तल है, जबकि आपातकालीन ट्राइएज भूतल पर स्थित है। आपातकालीन ओटी भूतल और दूसरी मंजिल पर स्थित है। ट्रोमा इंटेंसिव केयर दूसरी मंजिल पर स्थित है। आपातकालीन ब्लॉक में पहली मंजिल पर 11 मशीनों के साथ एक डायलिसिस यूनिट भी है। डायग्नोस्टिक ब्लॉक जमीन और पहली मंजिल पर आपातकालीन ब्लॉक के पीछे स्थित है। रेडियोलॉजी विभाग में अत्याधुनिक उपकरण उपलब्ध है, जिनमें मैमोग्राफी, सोनोग्राफी और डिजिटल एक्सरे के साथ सभी इंटरवेंशनल प्रक्रियाओं के लिए दो सीटी स्कैन, एक MRI, digital subtraction angiography DSA suite शामिल है। परमाणु चिकित्सा विभाग पीटी सीटी स्कैन कर रहा है। पैथोलॉजी विभाग में स्वास्थ्य अनुसंधान विभाग द्वारा समर्थित इम्यूनोहिस्टोकेमिस्ट्री आईएचसी और आणविक विकृति के लिए सुविधाएं हैं। DHI, ICMR, advance medical oncology, diagnostic services diamonds संस्थान में 30 bedded intensive care unit ICU है। 16 बिस्तरों वाली बाल चिकित्सा गहन चिकित्सा इकाई पीआईसीयू और 18 बिस्तरों वाली नवजात गहन चिकित्सा यूनिट एनआईसीयू। यूरोलॉजी, गायनोकोलॉजी, पीडियाट्रिक और कैंसर सर्जरी जैसे मुश्किल क्षेत्रों तक पहुंचने के लिए रोबोटिक सर्जरी की जा रही है। दिसंबर 2021 तक 500 से अधिक रोबोटिक सर्जरी की जा चुकी है। कुल मिलाकर संस्थान कठिन, उच्च जोखिम और दुविधा वाले मामलों के लिए उच्च श्रेणी की देखभाल प्रदान करने में सक्षम है। यहाँ की सीट की अगर बात करें तो 2020 से aiims Jodhpur में एमबीबीएस के लिए 125 सीटें हैं। aiims Jodhpur में एमबीबीएस के पूरा कोर्स के लिए 7000 तक खर्चा आता है और एक साल की इंटर्नशिप के दौरान लगभग 23,500 प्रति माह एक वर्ष के लिए स्टिपेंड मिलता है। यहाँ की cutoff देखें तो 2021 में पहली राउंड का ओपनिंग rank जनरल कैटेगरी के लिए 145 और क्लोजिंग rank 649 था और छह सौ पिचासी marks लाने वाले स्टूडेंट को यहाँ पर एमबीबीएस में एडमिशन मिला था। ठीक उसी तरह ओबीसी कैटेगरी के लिए ओपनिंग rank 655 और क्लोजिंग rank 1242 था और 675 marks लाने वाले स्टूडेंट को यहाँ पर एमबीबीएस में एडमिशन मिला था। एससी कैटेगरी के लिए ओपनिंग rank 1117 और क्लोजिंग rank.
था और 630 marks लाने वाले स्टूडेंट को यहाँ पर एमबीबीएस में एडमिशन मिला था। ईडब्ल्यूएस के लिए ओपनिंग rank 650 और क्लोजिंग rank 1283 था और 675 marks लाने वाले स्टूडेंट को यहाँ पर एमबीबीएस में एडमिशन मिला था। एसटी कैटेगरी के लिए ओपनिंग rank 8502 और क्लोजिंग rank 16903 था और 605 marks लाने वाले स्टूडेंट को यहाँ पर एमबीबीएस में एडमिशन मिला था। फ्रेंड्स, सेकंड राउंड में यहाँ कुछ खास बदलाव देखने को नहीं मिला। फ्रेंड्स, कुछ और भी कैटेगरी हैं जो सब वीडियो में कहना संभव नहीं है। सब कैटेगरी की अगर बात करेंगे तो वीडियो ज्यादा लंबा हो जाएगा। तो फ्रेंड्स, आज की वीडियो में बस इतना ही। अगर मन में कोई संदेह है तो जरूर कमेंट करें। आशा करता हूं कि आपको वीडियो पसंद आई होगी। वीडियो को लाइक और चैनल को सब्सक्राइब करने के साथ साथ बेल आइकन को भी दबा लो ताकि हमारे आने वाले हर वीडियो का सूचना आपको मिल सके।